हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं क्या है। Find two positive number x and y such that their sum is 35 and product x square y की 5 इज ए मैक्सिमम। यहाँ पे क्या कहा है, हमारे पास दो नंबर हैं जिनका सम हमें 35 दे रखा है और इनकी प्रोडक्ट को एक्स स्क्वायर वाई की 5 को हमें मैक्सिमम शो करना है। तो देखो कैसे करेंगे। हमें क्या दे रखा है, दोनों नंबर का सम दे रखा है, x plus y equal to thirty five दे रखा है। दूसरा एक्स स्क्वायर वाई की 5 को हमें क्या करना है, मैक्सिमाइज। ठीक है, इसको फंक्शन मानते हैं f x equal to x square y की 5। यहां पे क्या करेंगे, दो वेरिएबल में फंक्शन है तो हम एक वेरिएबल में चेंज करेंगे। यहां से हम क्या करते हैं, x की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो x equal to क्या हो जाएगा, 35 माइनस वाई, इसको इसके अंदर पुट कर लो। तो एफ एक्स इक्वल टू क्या हो गया हमारा, 35 माइनस वाई इसका स्क्वायर इंटू में y की पावर 5। अब इसका डेरिवेटिव करेंगे यहाँ पे, तो f dash x is equal to किसके हो जाएगा हमारा, एक बार इसका डेरिवेटिव इसको एज इट इज रखेंगे, मतलब प्रोडक्ट रूल लगाएंगे यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, 35 minus y square as it is, और y की 5 का करेंगे तो 5y की पावर 4। क्लियर। फिर प्लस में y की पावर 5 एज इट इज, इसका करो 35 माइनस वाई, इसकी पावर 2 है तो 2 आगे आ जाएगा और ऊपर रह जाएगा 1, और फिर इंटू में माइनस वाई का करेंगे तो माइनस का 1 आ गया। तो f dash x is equal to किसके आ गया मेरा, 35 माइनस वाई का स्क्वायर इंटू फाइव वाई की 4, माइनस आगे आएगा तो माइनस में टू वाई की 5 into thirty five minus y. अब इन दोनों में से कॉमन देखो क्या आ रहा है, f dash x equal to क्या आ गया यहाँ पे, 35 माइनस वाई कॉमन आ गया एक तो, y की 4 इसमें भी है इसमें भी है तो y की 4 भी कॉमन आ गया। यहां पे क्या बच गया, 35 माइनस वाई इंटू फाइव, अकेला 5 बच गया। यहां पे देखो माइनस का 2 बच गया और यहां पे y की एक वैल्यू बच गई क्योंकि y की 4 बाहर जा चुका और ये भी चल गया, तो यहाँ पे अकेला y बच गया। तो f dash x is equal to किसके आ गया मेरा, 35 माइनस वाई इंटू वाई की 4 इंटू फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे तो 175 माइनस फाइव वाई माइनस में टू वाई, मतलब f dash x is equal to किसके आ गया मेरा यहाँ पे, 35 माइनस वाई इंटू वाई की 4 इंटू 175 माइनस में 5 और 2 क्या हो गया हमारा यहाँ पे, सेवन वाई, ये आ गया मेरे पास। अब इसको हमें क्या करना है, एफ डैश एक्स को इक्वल टू जीरो पुट करना है। जीरो पुट करेंगे तो, तो यहाँ पे y की वैल्यू जीरो हो जाएगी, एक 35 five minus y equal to zero करेंगे तो y की वैल्यू 35 हो जाएगी, और यहाँ पे 175 minus seven y equal to zero करेंगे तो seven y equal to one seventy five, seven से कट करेंगे तो कितना आ गया 25, तो एक y की वैल्यू हमारे पास 25 आ गई। ये हमारे पास तीन वैल्यू आ गई। अब ध्यान से देखो, हमारे पास x plus y equal to thirty five था, अगर y की वैल्यू मैं जीरो लेके चलूं तो x की वैल्यू 35 आ गई, मेरे पास तो दो नंबर तो आए नहीं, y जीरो तो हम ले ही नहीं सकते, कट कर दो इसको। तो फिर y इक्वल टू थर्टी फाइव, y को 35 ले लेता हूं तो x की वैल्यू जीरो आ जाएगी, ये भी नहीं हो सकता। तो हमारा y का y की वैल्यू क्या होगी, 25 होगी। तो y इक्वल टू ट्वेंटी फाइव है तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x plus y equal to thirty five, और x की वैल्यू क्या आएगी, x plus twenty five equal to thirty five, और x is equal to क्या आ गया यहाँ पे 10। मतलब ये दो वैल्यू पॉसिबल होंगी हमारी, x की 10, y की 25। अब इसको मैक्सिमाइज भी दिखाना है हमें प्रोडक्ट को, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका डबल डेरिवेटिव लेना पड़ेगा। जो एफ डैश एक्स था हमारा ये वाला, इसका डबल डेरिवेटिव करेंगे। डबल डेरिवेटिव देखते हैं कैसे करेंगे। इसका डबल डेरिवेटिव देखना है तो एक तो तरीका है इनके आपस में सारी प्रोडक्ट कर लो, बहुत बड़ी कैलकुलेशन हो जाएगी। दूसरा तरीका है प्रोडक्ट रूल लगा लो, ट्रिपल वाला, एक फंक्शन को एज इट इज, मतलब कोई दो को एज इट इज रखेंगे, तीसरे का डेरिवेटिव, फिर इन दो को रखेंगे, इसका डेरिवेटिव, ऐसे करके। पहले क्या किया हमने, पहले दो फंक्शन को एज इट इज रखा, थर्टी फाइव माइनस वाई और वाई की पावर फोर को, इसका डेरिवेटिव करेंगे माइनस सेवन वाई का माइनस सेवन हो जाएगा, तो यहां पे माइनस का सेवन आ गया। फिर प्लस में, फिर हमें क्या करना है, अगले दो फंक्शन को एज इट इज रखो, y की four into one seventy five minus seven y as it is रख लिया, माइनस वाई का करेंगे तो यहां पे माइनस वन आ जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, यहां पे इसको और इसको एज इट इज रखेंगे, किस किस को रखेंगे अब, इसको और इसको एज इट इज, तो यहां पे क्या आ जाएगा प्लस में थर्टी फाइव माइनस वाई इंटू में one seventy five minus seven y, और y की पावर फोर का डेरिवेटिव करेंगे तो फोर वाई क्यूब आ जाएगा। और हमारी y की वैल्यू क्या आई है, y इक्वल टू ट्वेंटी फाइव। क्या आई है y की वैल्यू, 25। अब बच्चों ध्यान से देखो, अगर मैं y की वैल्यू 25 पुट करता हूं, यहां पुट कर ली मैंने, तो 25 इंटू सेवन क्या हो जाएगा, तो जीरो हो गया सारा का सारा। और यहां पे y की वैल्यू कोई भी पुट करो, ये भी नेगेटिव आएगा, ये भी नेगेटिव, तो at y equal to twenty five f double dash x क्या आएगा मेरा, नेगेटिव आएगा, मतलब लेस देन जीरो। दोबारा देखो कैसे आया, हम कैसे देखते हैं इसको, कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। 25 देखो यहां पुट करता हूं मैं इस वाले में, पीछे वाले में, तो 25 की 7 से मल्टीप्लाई 175, 175 में से 175 गया जीरो, ये सारा जीरो हो गया, इसको छोड़ दो। यहां पे ये नेगेटिव वैल्यू है, यहां पे भी हम 25 पुट करेंगे, ये भी जीरो हो गया, तो ये भी जीरो आ गया। यहां पे 25 पुट करो, 35 माइनस टेन क्या, 25 क्या हो गया 10, 10 की माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो गया माइनस सेवेंटी, तो ये सारी टर्म क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, तो ये क्या हो गया लेस देन जीरो। तो यहां पे क्या हो जाएगा, so function f x equal to x square y की five maximise At y equal to 25 and x equal to 10, x equal to 10, y equal to 25 पे क्या हो जाएगा, फंक्शन हमारा मैक्सिमाइज हो जाएगा। बस ये काम करना था। समझ में आ गया, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होगी। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.